गुड मॉर्निंग बच्चों। आशा है आईपी के तीन पार्ट हम पहले देख चुके हैं तो आपने वो रीड कर लिया होगा और होमवर्क कॉपी भी कंप्लीट करी होगी। आज हम चौथा पार्ट करने जा रहे हैं आईपी का, computer and its units. Computer and its units मतलब कंप्यूटर के कितने पार्ट होते हैं, कौन-कौन से पार्ट होते हैं, ये आईपी के हमारे पहले चैप्टर का पार्ट है, तो हमें इसे पढ़ना है। ओके, तो हम सभी जानते हैं कि कंप्यूटर दो टाइप से बने होते हैं, एक हार्डवेयर और एक सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर वो पार्ट होता है जिसे हम फिजिकली चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। कोई भी वायर हो गई, केबल हो गई, कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, मॉनिटर हो गया, एनीथिंग लाइक दैट जो कि हम छू सकते हैं, टच कर सकते हैं, देख सकते हैं, उसे हम हार्डवेयर पार्ट कहेंगे। जिस भी चीज़ को हम देख नहीं सकते बट यूज़ करते हैं, जैसे कि हमारे ऑपरेटिंग सॉफ्टवेयर विंडोज़ जैसे हो गया, ठीक है, वो देखी ही नहीं जा सकती मगर वो चीज़ यूज़ होती है कंप्यूटर के अंदर, तो वो होता है सॉफ्टवेयर। ठीक है, तो जितने भी कोडिंग वाली चीज़ें हैं वो हमारे लिए सॉफ्टवेयर हो जाएंगे और जो भी चीज़ें हम टच कर सकते हैं वो हमारे लिए हार्डवेयर हो जाएगा। ठीक है, तो इसको हम डेफिनेशन वाइज भी देख लेते हैं। Hardware, it is a set of physical components used to input data and produce output through a computer. Example keyboard, monitor, printer etcetera. Software, it is a program that enables a specific problem as opposed to a specific task to process the input data provided to a computer. Okay, अब हम आगे चलते हैं। इसका next part, introduction to a computer system. ठीक है, हार्डवेयर पार्ट हम पढ़ने जा रहे हैं आगे। तो हार्डवेयर में और कितने टाइप्स होते हैं वो हम आगे देखने जा रहे हैं। तो हार्डवेयर के दो टाइप्स होते हैं, एक होता है इनपुट यूनिट और दूसरा होता है आउटपुट यूनिट। तो जो पहला है इनपुट यूनिट, वो हमारे किसी भी बाहरी डाटा को कंप्यूटर में जब हम प्रोवाइड करते हैं प्रोसेस करने के लिए, तो उसे हम इनपुट डाटा कहते हैं। जैसे आपने कीबोर्ड से कोई बटन दबाया, आपने ए दबाया और वो ए जो है वो इनपुट कंप्यूटर के फीडबैक में चला गया, तो वो ए इनपुट जिसने दिया वो हमारे लिए इनपुट डिवाइस हो जाएगा और जो ए इनपुट गया वो हमारे लिए इनपुट डाटा हो जाएगा। ठीक है, आउटपुट डाटा के लिए, आउटपुट डाटा के लिए हमारे पास आउटपुट यूनिट्स होती हैं। आउटपुट यूनिट्स यानी जो चीज़ कंप्यूटर में आ चुकी है प्रोसेस होके, जैसे आपने टू प्लस टू यहाँ से इनपुट देने के बाद आप आंसर एक्सपेक्ट क्या कर रहे होगे, चार, यानी दो और दो जोड़ने के बाद चार आंसर आना चाहिए। तो चार आंसर कौन ला के देगा आपको, वो कंप्यूटर ला के देगा। तो कंप्यूटर जब भी वो काम करेगा उसे हम कहेंगे प्रोसेसिंग। कंप्यूटर अगर कोई काम प्रोसेस करता है तो उसे हम कहते हैं प्रोसेसिंग। और प्रोसेसिंग के बाद जब वो रिजल्ट अनाउंस करता है, जैसे चार नंबर लाया वो, दो और दो जोड़ने के बाद चार नंबर उसने लाया, तो वो चार नंबर वो शो किस पे करेगा, तो वो मॉनिटर पे शो करेगा। तो मॉनिटर हमारे लिए आउटपुट डिवाइस हो जाएगी और जो चार नंबर है वो हमारे लिए एक आउटपुट यूनिट हो जाएगा। ठीक है, तो इसी प्रकार से कंप्यूटर वर्क करता है। हम यहाँ पे देख सकते हैं फोटो में भी।
कि हमारे पास एक सिस्टम यूनिट है जो कि सीपीयू है, वो प्रोसेस करने का काम करता है। अंदर जो भी कैलकुलेशन चल रही है वो सिस्टम यूनिट देखती है। फिर हमारे पास इनपुट डिवाइसेस है, जैसे कि माउस हो गया, कीबोर्ड हो गया, जो कि हमारे इनपुट देने का काम कर रहे हैं। हम यहाँ से जो डेटा भेज रहे हैं उन्हें भेजने का काम ये माउस कीबोर्ड टाइप के इनपुट डिवाइसेस करते हैं। और आउटपुट डिवाइसेस जैसे कि स्कैनर, प्रिंटर है या फिर मॉनिटर है, जो कि हमारा रिजल्ट हमें देते हैं। यानी अगर हम कुछ प्रिंट कर रहे हैं तो प्रिंट ला के कौन देगा हमें, वो प्रिंटर ला के देगा, तो वो प्रिंटर एक आउटपुट डिवाइस हो जाएगा। ठीक है, तो इसको सिंपल डेफिनेशन में देखते हैं। Computer is an electronic device that has two units. First is input unit to process input data, second is output unit to process and show result. अब इसके हम मेन यूज देख लेते हैं। These functions are for each computer system. जैसे यहाँ पे कुछ फंक्शंस दिए हुए हैं जो कि हर कंप्यूटर सिस्टम के लिए एप्लीकेबल है, जैसे getting input data, instruction through input devices, providing result through output devices, यानी इनपुट लेने का काम, इनपुट को प्रोसेस करने का काम और आउटपुट देने का काम, ये तीनों ही काम कंप्यूटर सिस्टम में आते हैं। फिर है स्टोरेज ऑफ डाटा या फिर मल्टीमीडिया। मल्टीमीडिया यानी सॉन्ग्स हो गए, टेक्स्ट हो गए, म्यूज़िक हो गया, वीडियो हो गया, मूवीज़ हो गई, तो ये सारी जो चीज़ें हैं इन्हें मल्टीमीडिया कहा जाता है। और इन सभी चीज़ों को स्टोर करने का काम स्टोरेज डिवाइस में होता है। ठीक है, इसी तरह प्रोसेसिंग और कंप्यूटिंग का काम भी हर कंप्यूटर करता है। ये काम वो अपने सिस्टम यूनिट में करता है, यानी सीपीयू में, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट में। और उसी के अंदर और भी पार्ट्स होते हैं, जैसे एएलयू होता है, अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट, तो ये सभी प्रोसेस करने का काम करते हैं। ठीक है, इसके अलावा हर कंप्यूटर ऑपरेटिंग ज़रूर करता है। ऑपरेटिंग यानी अपने ऑपरेशंस को चलाने का काम, सबको एक साथ मैनेज करने के काम को ऑपरेशंस कहा जाता है। ठीक है, तो during operation the task is being carried out for all function unit, सभी फंक्शनल यूनिट के लिए वो जिम्मेदार होता है। ओके, तो मेन यूनिट क्या होते हैं, हमने इन सभी फंक्शनल यूनिट जो हमने अभी पढ़े उनको करने के लिए मेन यूनिट यानी मेन डिवाइसेस कौन कौन से होते हैं। तो इनपुट भेजने के लिए होता है इनपुट डिवाइस, ठीक है, for input of data input device होता है, जैसे अभी हमने देखा था माउस और कीबोर्ड। फिर प्रोसेस करने के लिए C P U, C U, A L U मैंने आपको बताया था, वो प्रोसेस करने का काम करता है। सी पी यू का full form central processing unit, A L U होता है अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट और सी यू होता है कंट्रोल यूनिट। तो ये सभी प्रोसेस करने का काम करते हैं, यानी कैलकुलेट करने का काम करते हैं, है ना, उसको असेस करते हैं। जो भी रिजल्ट दिया जाएगा, कुछ टाइप करने को कहा जाएगा तो टाइप करके असेस करने का काम कौन करेगा, वो अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट या C central processing unit C P U ये करेंगे। ठीक है, फिर जो रिजल्ट आएगा उस रिजल्ट को शो करने का काम मॉनिटर करता है, तो मॉनिटर एक आउटपुट डिवाइस है। ठीक है, तो ये काम भी आउटपुट यूनिट का काम कौन करता है, वो आउटपुट डिवाइस करता है फॉर रिजल्ट्स, रिजल्ट्स दिखाता है वो। ठीक है, अब इसके अलावा इन तीन मेन प्रोसेस के अलावा दो और प्रोसेसेस हैं जो कि एक कंप्यूटर को करनी पड़ती है, क्योंकि उसके पास बहुत सारा डेटा है तो उसे स्टोर भी करना ज़रूरी है। इसके लिए उसके पास मेमोरी होती है। जैसे दो दो प्रकार की मेमोरी होती है, एक होती है मेन मेमोरी जिसमें सारा डाटा हमेशा के लिए स्टोर होता है, आप जब तक डिलीट नहीं करोगे नहीं जाएगा। दूसरी होती है सेकेंडरी मेमोरी जिसमें कुछ समय के लिए डाटा रहेगा और बाकी उसके बाद वो चला जाएगा, टेम्प्रेरी डाटा स्टोर होता है। ठीक है, तो to store data main memory is also called primary memory main को प्राइमरी भी कहा जाता है। Secondary memory is also called auxiliary memory तो इन दोनों का काम अलग अलग है। एक परमानेंट डाटा के लिए होता है मेन मेमोरी और एक टेम्परेरी डाटा के लिए होता है ऑक्सिलरी या सेकेंडरी मेमोरी इनका काम खाली स्टोर करने का, डाटा आएगा, डाटा स्टोर करके ये लोग रखेंगे, ठीक है। जैसे हमारे इसमें रैम और रोम होते हैं। रोम रोम जो होता है वो परमानेंट मेमोरी है, रैम जो है वो टेम्परेरी मेमोरी है, ठीक है। Connections to move set of instruction, ठीक है। कई तरह के वायर भी लगे होते हैं कंप्यूटर में, उन्हें हम कनेक्शंस कहते हैं। और उनका काम क्या होता है, to move a set of instruction also called as data paths, ठीक है। सभी जो इंस्ट्रक्शंस हम देते हैं उन डाटा पाथ्स को मैनेज करने का काम, उन सिग्नल्स को प्रोसेस करने का काम कौन करता है, वो कनेक्शन करता है। तो यहाँ से वहाँ ले जाने का काम उस सिग्नल को कनेक्शन करके देता है। इसके अलावा कंट्रोल सिग्नल भी होते हैं जो कि कंट्रोल करने का काम करते हैं, जैसे कि कीबोर्ड और माउस, इनके पास जो वायर है वो वायर कंट्रोल सिग्नल भेजते हैं ताकि सामने जो मॉनिटर में जो भी रिजल्ट्स आ रहे हैं उन्हें कंट्रोल किया जा सके, ठीक है। ये ओवरव्यू है, ये आपको बनाना भी है अपनी होमवर्क कॉपी में, ये आप ध्यान से देख लो। इसमें ऊपर में आपको सीपीयू दिख जाएगा। सीपीयू के अंदर दो पार्ट होते हैं, सीयू और एएलयू, जो हमने अभी पढ़े थे। ये तीनों काम क्या करते हैं, प्रोसेस करने का। अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट थोड़ा मैथमेटिकल होता है, सीयू जो होता है थोड़ा थ्योरेटिकल होता है, और दोनों को मिला के बनता है सीपीयू। इसके अलावा इनपुट डिवाइसेस जो कि इनमें इनपुट डाटा दे रहे हैं, और आउटपुट डिवाइसेस जहाँ पे आउटपुट डाटा या रिजल्ट पहुँच रहा है, ठीक है, और वो शो करता है, आउटपुट डिवाइस शो करता है रिजल्ट को खाली। इसके अलावा इनके बीच में प्रोसेसिंग हो रही है, जो एरो आप देख रहे हो, एरो एज it is बनाने हैं आपको। और इसके आ, इनका जो डाटा है वो कहीं स्टोर होगा तो कहाँ होगा, या तो मेन मेमोरी में होगा या सेकेंडरी मेमोरी में होगा, ठीक है।
पेरेंट्स कागज ला के देगा नहीं।
तो make the previous block diagram and label it in your homework copy, आपका होमवर्क है। And write all points in your fair copy. ये जितने भी पॉइंट्स हमने आज पढ़े हैं इसको आपको फेयर कॉपी में लिखना है, और कोई ब्लॉक डायग्राम मिलता है तो ब्लॉक डायग्राम बनाना है और उसको होमवर्क कॉपी में लिखना है, ठीक है बेटा। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।